Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. इंजीनियरों, अपना इंटरनल कंब्यूशन इंजन चल रहा है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारे नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। जिस तरह से mechanicalengineering Generalknowledge की सीरीज कंप्लीट है, इन नोट्सों का इस्तेमाल आप एसएससी, आरआरबी, स्टेट जेई एई के लिए, साथ साथ गेट, बीटेक, एएमआई के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं साथियों Engine Nomenclature के बारे में। नामकरण देख लेते हैं, किस टर्म को क्या बोला जा रहा है, किस चीज़ को किस नाम से जाना जाता है। अब सिलेंडर, सिलेंडर बोर किसे कहते हैं साथियों? सिलेंडर बोर होता है वो क्या होता है, जो आपने देखा है साथियों सिलेंड्रिकल पार्ट होता है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं नीचे। अब ये खोखला है, इसको जो ये डायमीटर है साथियों, इसका ये डायमीटर होता है। अब सिलेंडर बोर इसे कहते हैं जो ये इस प्रकार से सरकमफरेंस घूम रही है इसकी, जो इसकी आकार है, आयतन है, या कहा जाए सिलेंडर का कितना डायमीटर है, इसे ही बोर कहा जाता है। पिस्टन एरिया, जैसा आप देख रहे हैं साथियों, इस प्रकार से आपने सिलेंडर देखा है। अब इसमें पिस्टन भी कुछ इसी प्रकार की होगी, इस प्रकार की ऊपर नीचे स्लाइड करने के लिए। तो एरिया कौन सा होगा, जो ऊपर साथियों अप सरफेस पर एरिया है, ये पिस्टन का एरिया कहलाएगा। अब इसको किस प्रकार से निकाल सकते हैं, वृत्त का एरिया किस प्रकार से हम निकालते हैं साथियों, वही इसका एरिया होगा पिस्टन का। तो कितना होगा, pi by four divided by pi by four D square होगा साथियों, इस प्रकार से ये पिस्टन का एरिया होगा, यही ऊपर नीचे स्लाइड करेगा। स्ट्रोक किसे कहते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट टर्म आती है, नाम आता है स्ट्रोक। अब यहाँ पर जो है अपना पिस्टन सिलेंडर बना हुआ है, ये सिलेंडर था अपना, ये नीचे पिस्टन लगा हुआ है, ये ऊपर नीचे स्लाइड करेगा, मोशन करेगा ऊपर नीचे। अब ये कितना जाएगा, एक इतना जाएगा साथियों, ये टॉप डेड सेंटर होगा, ये बॉटम डेड सेंटर होगा, ना तो इससे ऊपर जा सकता है ना इससे नीचे जा सकता है, तो इतना मोशन कर सकता है। ये स्वीप्ट वॉल्यूम कहलाता है और इसी को स्ट्रोक कहते हैं। ये क्या है साथियों, मोशन लेंथ है, जितनी लेंथ कवर की जा रही है ये स्ट्रोक कहलाती है, कितना ऊपर नीचे जा सकता है। डेड सेंटर क्या है, जैसा अभी आपको बताया था, it shows the extreme position of the piston. Dead centre ऊपर भी आपको मिलेगा देखने को और नीचे भी मिलेगा। पिस्टन इसमें ही मूव करेगी ऊपर नीचे, इतना घूम सकती है, इससे ऊपर ज़्यादा नहीं जा सकती ना ही नीचे आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर वाल लगे होते हैं, एग्जॉस्ट, इनलेट, इनको आप डैमेज नहीं कर सकते, ऊपर ले जाएंगे तो टकरा कर ख़राब हो जाएंगे। तो जो ऊपर वॉल्यूम होता है क्लियरेंस वॉल्यूम कहलाता है, ये शिफ्ट वॉल्यूम कहलाता है। शिफ्ट वॉल्यूम जो ऊपर नीचे स्लाइड कर कर शिफ्ट किया जाता है बार बार। नेक्स्ट फाइव जानते हैं साथियों, स्ट्रोक टू बोर रेशियो। यदि आपका ये डायमीटर है और जो लेंथ स्लाइड मोशन कर रही है ऊपर नीचे घूम कर आ रही है, इसमें कितनी डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस और कितना आप मोशन कर रहे हैं, इस हिसाब से इनका रेशियो लिया जाए तो किस प्रकार का होगा साथियों, D is equal to L. D जैसा बता दिया आपको, वॉर है, डायमीटर है, लेंथ क्या है, स्ट्रोक की लेंथ है जो ऊपर नीचे स्लाइड मोशन कर रहा है, तो इसको स्क्वायर इंजन कहेंगे। दोनों बराबर हैं, जितना डायमीटर है इतनी इसकी स्ट्रोक लेंथ है ऊपर नीचे जाने के लिए, तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं स्क्वायर इंजन बन गया है, या इसे स्क्वायर इंजन के नाम से जाना जाता है। यदि डायमीटर बड़ा है, D is greater than L stroke length से, तो इसको ओवर स्क्वायर इंजन कहा जाएगा। और यदि डायमीटर छोटा है लेंथ से, स्ट्रोक लेंथ से, तो उसको अंडर स्क्वायर इंजन के नाम से जाना जाता है।
अब नेक्स्ट आते हैं विद्वानों स्वेप्ट वॉल्यूम की तरफ। जैसा आपको बताया था साथियों, ये स्वेप्ट वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है, ये अपना सिलेंडर है, इसमें पिस्टन स्लाइडिंग मोशन करेगा ऊपर नीचे, ये सेंटर होगा एक, ये सेंटर होगा, इससे ना तो ऊपर जा सकता है और ना इससे नीचे आ सकता है। तो इस, इस लेंथ में मोशन करता रहेगा ऊपर नीचे, बार बार आएगा जाएगा चलता रहेगा। अब वॉल्यूम कितना होगा, इसका ऊपर जितना एरिया है वो एरिया निकाल लेंगे और कितनी लेंथ है, तो ये टोटल वॉल्यूम बन जाएगा। तो इस प्रकार से ये स्वेप्ट वॉल्यूम कहलाएगा। इसको शब्द दिए जाएं, इस भावना को शब्द दिए जाएं तो किस प्रकार से इसे लिखा जा सकता है। Volume displaced by piston is called swept volume. तो इसको इस प्रकार से आप मैथमेटिकल फॉर्मेट में लिख सकते हैं। वी एस ये किसके बराबर होगा, pi by four D square into L. अब ये एरिया बन गया है और लेंथ जितना ये मोशन कर रही है, तो इस प्रकार से ये टोटल वॉल्यूम बन जाता है। तो बी एस का फॉर्मूला आपको प्राप्त होता है pi by four D square L. अब क्लियरेंस वॉल्यूम के बारे में जानते हैं। जैसा आपको पहले बताया था साथियों, क्लियरेंस वॉल्यूम वो वॉल्यूम होता है जहाँ से पिस्टन ऊपर नहीं जा सकता, इसकी लिमिट होती है ऊपर नीचे, इसमें घूमता रहेगा। ये स्विफ्ट वॉल्यूम है, ये क्लियरेंस वॉल्यूम है जो छोड़ दिया जाता है सेफ्टी के लिए। इसको वी सी से एक्सप्रेस करते हैं, कहीं आवश्यकता पड़ेगी आपको फिर रूबरू कराएंगे। अब कंप्रेशन रेशियो के बारे में जान लेते हैं। कंप्रेशन रेशियो जिसे आर से आप लिख सकते हैं, आर सी से इसे आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, आगे जाके आर सी से इसे एक्सप्रेस करेंगे। तो अपना कंप्रेशन रेशियो होगा बिग डिवाइडेड बाय स्मॉल, इसे आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। अब यहाँ पर टोटल वॉल्यूम कितना है, टोटल वॉल्यूम है, क्लियरेंस वॉल्यूम ऊपर है, ये स्विफ्ट वॉल्यूम है, दोनों वॉल्यूम को डिवाइड कर दिया गया है क्लियरेंस वॉल्यूम से। तो इस प्रकार से कंप्रेशन रेशियो हम लिख सकते हैं R is equal to B S plus V C divided by V C. तो ये कंप्रेशन रेशियो आर सी से इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, या जो भी आप मेथड इस्तेमाल करना चाहें, सिंबल साइन इस्तेमाल करना चाहें लिख सकते हैं। आपको समझ में आना चाहिए कंप्रेशन रेशियो किस प्रकार से लिखा जा रहा है। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथियों आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बारीकी से जानेंगे एक एक चीज़ को डिटेल में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।